नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम बात करने वाले हैं पर्यावरण अध्ययन के तीस अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है कि यूपी टेट की एग्जाम पोस्टपोन हो चुकी है, क्योंकि जो पेपर है वो लीक हो चुका है। जो लीक पेपर हुआ है उसमें जो पर्यावरण अध्ययन के प्रश्न पूछे गए थे उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर प्रश्न रखे गए हैं। थोड़ा सा लेवल बढ़ा दिया गया है। तो यहाँ पर तीस प्रश्न आपको मिलेंगे जिसमें आपका आकलन करना है कि इन तीस प्रश्नों में आपको कितने नंबर आ रहे हैं। तो अंत में जरूर बताइएगा कि आज का जो वीडियो है वो आपको कैसा लगा और आज के तीस प्रश्न में आपको कितने नंबर आए। शुरू में आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। जल्दी से फटाफट ये तीनों काम आपको कर लेना है। तो शुरुआत करते हैं। आज का पहला प्रश्न है आपका, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। लखनऊ 1935 ईस्वी की की थी, कानपुर 1925, मेरठ 1946 या फिर इलाहाबाद 1910। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? आपका राइट आंसर होगा लखनऊ 1935। याद रखिएगा लखनऊ 1935 आपका राइट आंसर होगा। बाकी बी, सी और डी आपको जो विकल्प दिख रहे हैं इन्होंने भी किसी न किसी ने राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। कानपुर 1925 में किसने की थी आपको पता होना चाहिए, ये सरोजिनी नायडू द्वारा की गई थी। मेरठ की बात करें कि मेरठ 1946 को किसके द्वारा की गई थी, तो ये आचार्य जे बी कृपलानी के द्वारा की गई थी। और इलाहाबाद 1910 की हम बात करें तो इस दिन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो अधिवेशन की अध्यक्षता की थी वो किसके द्वारा की गई थी, तो इस दिन विलियम वेंडरबर्ग के द्वारा की गई थी। यदि पहला अधिवेशन के बारे में पूछे कि पहला अधिवेशन किसके द्वारा किया गया था और कब किया गया था, तो ये अठारह सौ पचासी में किया गया था। इसके अध्यक्ष कौन थे? व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। पंडित जवाहरलाल नेहरू के बारे में पूछे तो आपका राइट आंसर लखनऊ 1935 सही होगा। चलिए दूसरा प्रश्न है, नागा, खासी और गारो पहाड़ियां स्थित है। नागा, खासी और गारो पहाड़ियों के बारे में पूछा गया है, ये कहाँ पर स्थित है? पूर्वांचल पर्वतमाला, काराकोरम पर्वतमाला, जास्कर पर्वतमाला या फिर हिमालयी पर्वतमाला। आपका राइट आंसर होगा पूर्वांचल पर्वतमाला। याद रखिएगा जो नागा, खासी और गारो पहाड़ियां हैं ये कहाँ पर स्थित होगी? पूर्वांचल पर्वतमाला में स्थित होगी। उत्तर प्रदेश विधानसभा सदस्यों की संख्या कितनी? यहाँ पर देखिए उत्तर प्रदेश विधानसभा सदस्यों की संख्या पूछी गई है, एक सौ एक है, दो सौ दो है, तीन सौ तीन है या फिर चार सौ चार है। आपका राइट आंसर होगा चार सौ चार। यहाँ पर देखिए ये आंसर आपको पता होना चाहिए कि यूपी टेट में कितने विधानसभा के सदस्य हैं, लोकसभा की कितनी संभाग कितने हैं, जिले कितने हैं, वहाँ पर जो विधान परिषद हैं उसमें कितने सदस्य होते हैं, इनके बारे में आपको जानकारी होना चाहिए यदि आप यूपी टेट के एग्जाम देने जा रहे हैं। तो उत्तर प्रदेश विधानसभा सदस्यों की संख्या पूछे, राइट आंसर आपका क्या होगा वहाँ पर चार सौ चार, यानी कि तीन सौ तीन और एक, यहाँ पर टोटल 400 होते हैं। यहाँ पर एक एंग्लो इंडियन होता है जो कि वहाँ पर जो राज्यपाल होते हैं उनके द्वारा नामित होता है। बाकी हम बात करें यहाँ पर कि लोकसभा के सदस्य कितने होते हैं उत्तर प्रदेश में, तो लोकसभा के सदस्य पूछे तो 80 होते हैं। कुल संभाग कितने हैं? टोटल संभाग वहाँ पर 18 है उत्तर प्रदेश में। कुल जिले कितने हैं उत्तर प्रदेश में? 75 है। और वहाँ पर राज्यसभा के सदस्य के बारे में पूछे तो आपको पता होना चाहिए 31 सदस्य हैं। और विधान परिषद के जो सदस्य हैं वो कितने हैं, तो यहाँ पर विधानसभा परिषद के जो सदस्य होंगे वो कितने होंगे? 100 होंगे। इसमें भी एक एंग्लो इंडियन होता है, 100 में भी यानी निन्यानवे प्लस एक होता है। एक बार फिर दोहरा देता हूँ, उत्तर प्रदेश विधानसभा सदस्यों की संख्या 404 होती हैं। यहाँ पर जो 80 हैं ये लोकसभा के सदस्य हैं, 18 हैं ये कुल संभाग हैं, 75 हैं ये कुल जिले हैं, 31 हैं ये राज्यसभा सदस्य हैं और जो 100 हैं ये विधान परिषद के सदस्य हैं। तो यहाँ पर इन सभी के बारे में आपको जानकारी होना चाहिए। चलिए, जन्मजात शिशु को ट्रिपल वैक्सीन किन बीमारियों से रक्षा हेतु दिए जाते हैं? जो ट्रिपल वैक्सीन है ये जन्मजात शिशु को किन बीमारियों से रक्षा देने हेतु दिए जाते हैं, इसके बारे में आपको बताना है। काली खांसी, टिटनेस एवं मिजल्स, काली खांसी, टिटनेस एवं डिप्थीरिया, टिटनेस, डिप्थीरिया, मिजल्स एवं रुबेला, या फिर टिटनेस, डिप्थीरिया, छोटी माता एवं रुबेला। यहाँ पर ट्रिपल वैक्सीन के बारे में पूछा गया है तो वो आपका होगा काली खांसी, टिटनेस और डिप्थीरिया। जन्मजात शिशु को ट्रिपल वैक्सीन यानी कि काली खांसी, टिटनेस एवं डिप्थीरिया बीमारियों से रक्षा हेतु दिए जाते हैं। तो बी वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से वहां पर्वत श्रेणी कौन सी है जो भारत में सबसे पुरानी है? सभी को पता है, सरल सा प्रश्न है। हिमाचल है, विंध्याचल है, अरावली है या फिर सह्याद्री है। यहाँ पर वहाँ पर्वत श्रेणी आपको बताना है जो कि भारत में सबसे पुरानी है। सरल सा प्रश्न है, सभी को पता होगा। वहाँ पर्वत जो वहाँ पर्वत श्रेणी अरावली है जो कि भारत में सबसे पुरानी है। तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा। भारत में छत्रक सेल कहाँ पाए जाते हैं? भारत में छत्रक सेल के बारे में पूछा गया है, ये कहाँ पर पाए जाते हैं? पूर्वी घाट में, पश्चिमी घाट में, थार मरुस्थल में या फिर सतपुड़ा पर्वतमाला में। यहाँ पर छत्रक सेल के बारे में पूछा गया है, आपका राइट आंसर होगा ये थार मरुस्थल में पाए जाते हैं। याद रखिएगा, भारत में जो छत्रक सेल होते हैं ये थार मरुस्थल में पाए जाते हैं। घाघरा और सोन किस नदी की सहायक नदी है? यहाँ पर देखिए घाघरा और सोन नदी के बारे में पूछा गया है, ये किसकी सहायक नदी है? गंगा की है, चंबल की है, ब्रह्मपुत्र की या फिर यमुना की है। यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा गंगा की। याद रखिएगा घाघरा और सोन नदी ये गंगा की सहायक नदी है। घाघरा की बात करें तो ये तिब्बत, नेपाल और भारत में बहने वाली एक नदी है। यहाँ पर हम सोन नदी की बात करें कि सोन नदी कहाँ से निकलती है, सोन नदी को सोनभद्र शिला के नाम से भी जाना जाता है, यदि आपको पता होगा तो। ये कहाँ से निकलती है? तो ये मध्य प्रदेश के अनूपपुर जिले में अमरकंटक के पास उत्पन्न होती कौन सी? सोन नदी। तो इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका पहला वाला होगा। चलिए, दाचीग्राम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? काफ़ी इंपॉर्टेंट, काफ़ी सरल है, आप सभी ने उद्यान पढ़ा होगा। एक वीडियो मैंने आपके लिए बनाया था जिसमें सारे राष्ट्रीय उद्यान जो इंपॉर्टेंट है उनको लिया गया था। यदि नहीं देखा है तो इस वीडियो को देख लीजिएगा। उत्तराखंड है, मिजोरम है, जम्मू और कश्मीर है, हिमाचल प्रदेश है। दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? ये जम्मू और कश्मीर में स्थित है। याद रखिएगा, दाचीग्राम राष्ट्रीय उद्यान जम्मू और कश्मीर में स्थित है। चलिए, डीजल लोकोमोटिव वर्कस उत्तर प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? वाराणसी में है, इलाहाबाद में है, गोरखपुर में है या फिर लखनऊ में है? आपका राइट आंसर होगा Varanasi. Diesel locomotive works Uttar Pradesh के वाराणसी में स्थित है। डीजल लोकोमोटिव वर्क्स जो है दोस्तों, ये भारतीय रेलवे के स्वामित्व में आता है और यहाँ पर डीजल इलेक्ट्रिक इंजन और उसके पार्ट्स बनाते हैं। कहाँ पर? डीजल लोकोमोटिव वर्क्स में। तो राइट आंसर आपका क्या होगा यहाँ पर? पहला वाला होगा। चलिए, दसवां प्रश्न है, लोकसभा सचिवालय प्रत्यक्ष रूप से किसके नियंत्रण में आता है? यहाँ पर देखिए, लोकसभा सचिवालय प्रत्यक्ष रूप से पूछा गया है, ये किसके नियंत्रण में आता है? गृह मंत्रालय, संसदीय कार्य मंत्रालय, लोकसभा अध्यक्ष या फिर राष्ट्रपति। यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा लोकसभा अध्यक्ष। लोकसभा सचिवालय प्रत्यक्ष रूप से लोकसभा अध्यक्ष के नियंत्रण में आता है। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा। उत्तर प्रदेश के सहारनपुर जनपद में स्थित शाकंभरी देवी मंदिर में मेले का जो आयोजन है ये कब किया जाता है? नवरात्रि में किया जाता है, दीपावली में किया जाता है, श्रावणी पूर्णिमा में किया जाता है या फिर श्री कृष्ण, श्री कृष्ण जन्माष्टमी में किया जाता है? उत्तर प्रदेश के सहारनपुर जनपद में स्थित शाकंभरी देवी मंदिर में मेले का जो आयोजन है ये कब किया जाता है? आपका राइट आंसर होगा ये नवरात्रि में किया जाता है। कब किया जाता है? नवरात्रि में। पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। प्रायद्वीपीय भारत निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरब सागर में नहीं मिलती? यहाँ पर आपको बताना है वो कौन सी नदी है जो कि अरब सागर में नहीं मिलती है। पेरियार, कावेरी, नर्मदा या फिर ताप्ती। तो यहाँ पर पेरियार, नर्मदा और ताप्ती ये तीनों ही नदी अरब सागर में जाकर मिलती, लेकिन जो कावेरी नदी है ये अरब सागर में जाकर नहीं मिलती है, ये बंगाल के खाड़ी में जाकर मिलती है। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर कौन सा होगा? बी वाला होगा। अगला प्रश्न, उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री पद पर सबसे अधिक समय तक रहने वाले व्यक्ति का नाम बताइए। यहाँ पर देखिए वो कौन से मुख्यमंत्री है उत्तर प्रदेश के जो सबसे अधिक समय तक रहने वाले व्यक्ति हैं? गोविंद बल्लभ पंत हैं, श्री नारायण दत्त तिवारी हैं, चौधरी चरण सिंह या फिर हेमवती नंदन बहुगुणा हैं। यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा गोविंद बल्लभ पंत, जो कि उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री हैं। गोविंद बल्लभ पंत जो कि उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री पद पर सबसे अधिक समय तक रहने वाले व्यक्ति हैं। और यहाँ पूछा जाए कि उत्तर प्रदेश में प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे तो वो भी गोविंद बल्लभ पंत थे। तो यहाँ पर याद रखिएगा पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। चलिए, एक व्यक्ति जो वर्णांधता से प्रभावित है उसे लाल रंग कैसा दिखता है? वर्णांधता का मतलब जो कलर ब्लाइंड व्यक्ति होते हैं, जब आंखें सामान्य रूप से रंगों को नहीं देख पाती है तो उसे क्या कहते हैं? वर्णांधता या फिर कलर कलर ब्लाइंड कहते हैं। तो यहाँ पर जो लाल रंग है ऐसे व्यक्ति को कैसा दिखाई देता है पूछा गया है, पीला, नीला, हरा या फिर बैंगनी। राइट आंसर आपका होगा हरा। याद रखिएगा, एक व्यक्ति जो वर्णांधता से प्रभावित है उसे लाल रंग कैसा दिखाई देगा? हरा दिखाई देगा। पौधों की आयु कैसे पता की जाती है? जन्म से, लंबाई से, वृद्धि वलय से या फिर सामान्य आकार से। पौधों की आयु कैसे पता की जाती है ये आपको बताना है। राइट आंसर आपका होगा वृद्धि वलय से। पौधे की आयु वृद्धि वलय से पता की जाती है। अगला प्रश्न, फेलिस केटस वैज्ञानिक नाम है। जो फेलिस केटस है ये किसका वैज्ञानिक नाम है? बिल्ली का है, कुत्ते का है, चूहे का है या फिर शाही का है? तो फेलिस केटस के बारे में पूछा गया है, आपका राइट आंसर होगा बिल्ली। जो फेलिस केटस है ये बिल्ली का वैज्ञानिक नाम है। अगला प्रश्न, उत्तर प्रदेश में विधानसभा को भंग करने का अधिकार किसे है? राज्यपाल को है, राष्ट्रपति को है, मुख्यमंत्री को या फिर किसी को नहीं? उत्तर प्रदेश में जो विधानसभा है इसको भंग करने का अधिकार किसे है? राइट आंसर आपका होगा राज्यपाल को। उत्तर प्रदेश में विधानसभा को भंग करने का जो अधिकार होगा यह राज्यपाल को होगा। मौलिक एवं जैविक पर्यावरण के अध्यापन हेतु अन्वेषण विधि का प्रयोग सर्वप्रथम किया था, किसके द्वारा किया गया था? डीवी के द्वारा, आर्मस्ट्रांग, किलपेट्रिक या फिर स्टीवेंसन। आपका राइट आंसर होगा मौलिक एवं जैविक पर्यावरण के अध्यापन हेतु अन्वेषण विधि का जो प्रयोग है ये सर्वप्रथम प्रोफेसर स्टीवेंसन के द्वारा किया गया था। डी वाला विकल्प आपका सही होगा। प्रायोजना विधि के जन्मदाता है, यहाँ पर देखिए प्रायोजना विधि के जन्मदाता के बारे में पूछा गया है। किलपेट्रिक है, मॉन्टेसरी है, राइट स्टोन है या फिर लैंडन है। काफ़ी इंपॉर्टेंट, काफ़ी सरल है, सभी को इसका आंसर पता होगा। किलपेट्रिक प्रायोजना विधि के जो जन्मदाता होंगे वो किलपेट्रिक होंगे। नागोया प्रोटोकॉल संबंधित है। नागोया प्रोटोकॉल किससे संबंधित है ये पूछा गया है। परमाणु अप्रसार से है, जैव विविधता संरक्षण से है, अवैध हथियारों की तस्करी से या फिर मानव तस्करी से है। नागोया प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? राइट आंसर आपका होगा जैव विविधता संरक्षण से। याद रखिएगा नागोया प्रोटोकॉल जैव विविधता संरक्षण से, संरक्षण से संबंधित है। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर सेकंड वाला होगा। चलिए, प्रसिद्ध दशावतार मंदिर उत्तर प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? देवगढ़ में है, कुशीनगर में है, वाराणसी में है या फिर सोरो में है? प्रसिद्ध दशावतार मंदिर जो कि विष्णु जी का मंदिर है ये उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है? राइट आंसर होगा देवगढ़ में। याद रखिएगा प्रसिद्ध दशावतार मंदिर उत्तर प्रदेश के ललितपुर जिले के देवगढ़ में स्थित है। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर पहला वाला होगा। क्षारीय मृदा सुधार में प्रयुक्त होने वाला खनिज कौन सा है? फेल्सपार है, केलासाइड है, मैग्नेटाइट है या फिर पाइराइट है। तो क्षारीय मृदा सुधार में प्रयुक्त होने वाला खनिज के बारे में पूछा गया है, आपका राइट आंसर होगा पाइराइट। याद रखिएगा क्षारीय मृदा सुधार में प्रयुक्त होने वाला जो खनिज होगा वो पाइराइट होगा। यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प आपका सही होगा।
पारिस्थितिकी तंत्र में एक टिकाऊ जैव समूह कहलाता है। देखिए पारिस्थितिकी तंत्र में एक टिकाऊ जैव समूह के बारे में पूछा गया है कि वो क्या कहलाता है। संक्रमण कहलाता है, अनुक्रम कहलाता है, चरम अवस्था कहलाता है या फिर क्रमिकी कहलाता है। तो पारिस्थितिकी तंत्र में एक टिकाऊ जैव समूह के बारे में पूछा गया है तो आपका राइट आंसर होगा इकोटोन यानी कि संक्रमण कहलाता है। यहाँ पर पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। जीवाणु एक्टिनोमाइजिस व कवक को कहते हैं। क्या कहते हैं? भक्षपोषी कहते हैं, उपभोक्ता कहते हैं, अपघटक कहते हैं या फिर प्राथमिक उपभोक्ता कहते हैं। राइट आंसर आपका होगा अपघटक कहते हैं। याद रखिएगा जीवाणु एक्टिनोमाइजिस व कवक को अपघटक कहते हैं। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा। प्रकाश में उगने वाले पौधे कहलाते हैं। प्रकाश में उगने वाले जो पौधे हैं वो क्या कहलाते हैं? साइकोफाइट्स कहलाते हैं, हेलियोफाइट्स कहलाते हैं, ऑक्सीलोफाइट्स कहलाते हैं या फिर एपीफाइट्स कहलाते हैं। प्रकाश में उगने वाले पौधे क्या कहलाते हैं? आपका राइट आंसर होगा ये साइकोफाइट्स कहलाते हैं। इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, प्रकाश में उगने वाले पौधे साइकोफाइट्स कहलाते हैं। पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। जैवमंडल में एक ही जाति की संख्या को क्या कहते हैं? जैव समुदाय कहते हैं, जैव विविधता कहते हैं, जनसंख्या कहते हैं या फिर पारितंत्र कहते हैं। तो जैवमंडल में एक ही जाति की संख्या को जनसंख्या कहते हैं। क्या कहते हैं? जनसंख्या कहते हैं। तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा। अफ्रीका के जायरे बेसिन की कौन सी जनजाति के लोग अपना घर पेड़ के ऊपर बनाते हैं? वो कौन सी जनजाति के लोग हैं अफ्रीका के जायरे बेसिन जो कि अपना घर पेड़ के ऊपर बनाते हैं? बुशमैन है, पिग्मी है, मसाई है या फिर लंबरजैक है। आपका राइट आंसर होगा पिग्मी। याद रखिएगा अफ्रीका के जायरे बेसिन की पिग्मी जनजाति के लोग अपना घर पेड़ के ऊपर बनाते हैं। सेकंड वाला विकल्प आपका सही होगा। लानोज तथा कैम्पोज घास मैदान किस बायोम के अंतर्गत आते हैं? लानोज तथा कैम्पोज घास मैदान के बारे में पूछा गया है कि ये किस बायोम के अंतर्गत आते हैं। शीतोष्ण घास बायोम, उष्णकटिबंधीय घास बायोम, टुंड्रा बायोम या फिर टेगा बायोम। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा उष्णकटिबंधीय घास बायोम। जो लानोज तथा कैम्पोज घास मैदान है ये उष्णकटिबंधीय घास बायोम के अंतर्गत आते हैं। अब बात करते हैं कि जो लानोज और कैम्पोज घास है ये कहाँ पर स्थित है, यदि पूछे तो आपको पता होना चाहिए। तो जो लानोज है ये कोलंबिया एवं वेनेजुला में स्थित है और कैम्पोज जो घास है, जो घास का मैदान है, ये ब्राज़ील में स्थित है। तो दोनों के बारे में आपको पता होना चाहिए। चलिए, भारत के किस भाग में नहर सिंचाई पद्धति सबसे अधिक प्रचलित है? भारत के किस भाग में या फिर किस राज्य में नहर सिंचाई पद्धति है जो सबसे अधिक प्रचलित है? तमिलनाडु, महाराष्ट्र, सिक्किम या फिर उत्तर प्रदेश? आपका राइट आंसर होगा उत्तर प्रदेश। भारत के उत्तर प्रदेश में नहर सिंचाई पद्धति सबसे अधिक प्रचलित है। चलिए अंतिम प्रश्न है, जैसा कि 30 प्रश्न मैंने आपको बताए थे, टोटल 30 प्रश्न आपको मिलेंगे। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। और अंत में जब 30 प्रश्न समाप्त हो जाए तो बताना है कि इन 30 प्रश्नों में आपको कितने नंबर आ रहे हैं। तो अंतिम प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस दिन का राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस के रूप में मनाया जाता है? पाँच जून, पंद्रह सितंबर, चार नवंबर या फिर चौदह दिसंबर। यहाँ पर किस दिन को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो वो दिन है आपका चौदह दिसंबर। चौदह दिसंबर को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया जाता है। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर फोर्थ वाला होगा। यहीं पर आज के आपके तीस प्रश्न समाप्त होते हैं। आज का वीडियो आपको कैसे लगा कमेंट्स के माध्यम से बताना है। तो जल्द ही दोस्तों एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे, जब तक के लिए धन्यवाद।